Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप सबके साथ एक अनदर इंटरेस्टिंग recipe शेयर करने वाली हूँ, जो है kathal ki biryani। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। सबसे पहले मैंने यहाँ पे कटहल को दो सीटी तक उबाल लिया है। आप देख सकते हैं मैंने कटहल को इतने बड़े पीसेस में ही कट करके रखा हुआ है। अब मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल डाला है। अब मैं इन कटहल को थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी। फ्रेंड्स, मैंने कटहल, मेरे कटहल थोड़े से ज़्यादा पक गए हैं। आप थोड़ा इसे आधा कच्चा ही रखें, नहीं तो ये टूटने लगते हैं। फ्रेंड्स, मैंने थोड़ा ज़्यादा उबाल लिया है, उसके माइंड मत करिएगा। अब मुझे ऐसे एक एक कर कर के उसे तेल में हमें फ्राई करना है। आप देख सकते हैं मैं इसे ऐसे ही फ्राई कर रही हूँ धीरे धीरे से। कटहल को इसे ही फ्राई कर लेना है। अब आपको कटहल को उलट पलट के पका लेना है। माफ़ कीजिएगा फ्रेंड्स, बीच में स्टीम आ जाती है, इसलिए मैं आपको दिखा नहीं पाती हूँ। ये हमारे कटहल पक गए हैं, मैंने इसे निकाल के रख लिया है। अब मैं बाकी के कटहल को भी तल के निकाल लूँगी। देखिए मैंने इस तरीके से फ्राई करके सारे कटहल को मैंने निकाल के रख लिया है। अब मैंने इसी तेल में थोड़ा सा प्याज को फ्राई कर लिया है for the garnishing. Garnishing most important part होती है फ्रेंड्स एक डिश का, इसलिए आप गार्निशिंग पर जो है ज़्यादा ध्यान दें। अब मैं इस प्याज को ऐसे ही फ्राई करके हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लूँगी। अब मैंने तेल में कुछ लौंग, कुछ काली मिर्च डाली हुई है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। अब मैंने इसमें कुछ तेज़ पत्ते डाले हैं। अब मैं इसमें थोड़ा सा हींग, थोड़ी सी लाल मिर्च, खड़ी लाल मिर्च है, ये मैंने स्टार अनीस और कुछ कार्डमम और ये दालचीनी ली है, मैंने इसमें डाल लिया है। अब मैंने इसमें लंबे कटे हुए प्याज को डाल दिया है। मैंने तकरीबन दो बड़े प्याज लिए थे फ्रेंड्स। आपको ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा लें, नहीं तो कम भी ले सकते हैं। अब हमारी प्याज थोड़ी सी ट्रांसलूसेंट हो गई है, इसमें मैं जिंजर गार्लिक एंड चिली का पेस्ट डाल लूँगी। मैंने यहाँ पे दो बड़े चम्मच भर के डाला हुआ है फ्रेंड्स। अब मैं इसे भी इसको पका लूँगी इसमें। ये हमारी बिरयानी अच्छे से बन के तैयार होगी। अब मैं इसमें मटर डालूँगी। ये मैंने हरे मटर को धुल के रखा था। अब मैं इसमें कुछ गाजर के पीसेस डालूँगी। मैंने एक इंच काट के रखा इसे। अब आपको इसे भी पका लेना है। अब हमें सब्ज़ी को चला के पका लेना है इसमें। आप देख सकते हैं मैं सब्ज़ी को चला के ऐसे ही पका लूँगी। ये सब मैंने फास्ट फ्लेम पे ही किया है फ्रेंड्स, क्योंकि सब्जियों को अच्छे से पकाना चाहिए। ये देखिए हमारी गाजर पक चुकी है। अब मैंने यहाँ पे एक कर्ड लिया है। मैंने कर्ड को अच्छे से फेंट कर रखा हुआ है। मैंने इसमें कुछ हल्दी पाउडर तकरीबन दो चम्मच छोटे चम्मच, धनिया पाउडर दो छोटे चम्मच, लाल मिर्च पाउडर, ये काश्मीरी पाउडर है फ्रेंड्स फॉर द कलर, ये मैंने सब्ज़ी मसाला डाल लिया है। अब मैं इसमें गरम मसाला पाउडर डालूँगी।
अब मैं इस, मैंने इसे फेंट कर इस, ये मसाला हमारा तैयार हो गया। अब मैं इसे अपनी ग्रेवी के लिए ऐड कर दूँगी। फ्रेंड्स, मसाले का कलर बहुत ही अच्छा आया है, आप देख सकते हैं। अब आपको इसे हल्के हाथों से मिला के इसे, इसी के साथ भूनना है। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है फ्रेंड्स। इससे हमारी बिरयानी का कलर और भी इन्हेंस होगा। ये देखिए मैंने चावल को दो सीटी आने तक कुकर में पकाया है। मैंने इसे थोड़ा सा घी और नमक डालकर उबाला है फ्रेंड्स। ये देखिए कितने अच्छे और खिले खिले बने हुए हमारे चावल। अब हमें इसे तेल ऊपर आने तक मसाले को पकाना है। आप देख सकते हैं हमारा तेल ऊपर आ चुका है। अब मैं इसमें अपने चाव कटहल को ऐड कर लूँगी। ये हमारे तले हुए कटहल है जिन्हें हमने फ्राई करके अलग रखा हुआ था। अब आपको इसको भी इसमें मिक्स कर लेना है। अब मैंने इसमें कुछ चॉप टमाटो डाले हैं। मैंने यहाँ पे दो बड़े टमाटर लिए थे, मैंने उसको इसमें कट करके डाल दिया है। अब जब टमाटर हमारे पक जाएँगे तब मैं इसमें चावल डालूँगी। ये देखिए हमारे टमाटर पक चुके हैं। मैंने इसमें चावल को धीरे धीरे से ऐसे आपको फैलाकर ही डालना है। हाथों से, हल्के हाथों से फैलाकर इस चावल को कुछ इस तरीके से डालें फ्रेंड्स। ये देखिए मैंने चावल को डाल दिया है। अब मैं इसे मिक्स कर लूँगी। अब इसे अच्छे से मैंने, मुझे मिक्स करना है। ये देखिए हमारा मिक्स हो चुका है और कितनी अच्छी सी हमारी बिरयानी बनकर तैयार हो गई है। मैं चलिए मैं आपको इसे प्लेट करके दिखाती हूँ। तो ये लीजिए तैयार है हमारी बिरयानी। आप भी इसे घर पे ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको recipe अच्छी लगी हो तो मेक श्योर लाइक करके ही जाएँ। Thanks for watching friends.